जय श्री राधे दोस्तों, मैं स्ट्रिलोजर निलू चोहदरी केपी की बाणी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ रोजाना राशेफल से सम्मंदित सभी प्रकार की जानकारी पानी के लिए हमारी चैनल केपी की बाणी को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारुबार, परिवार, दामपत्ते जीवन और प्रेम सम्मंद को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरीए जरूर बताएं मैं आपको परेशानी से दूर होने के उपाए जरूर बताऊंगी राशी की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें अगर आपको अपनी शाधी के बारे में जानना है कि आपकी शाधी कब और किस से होगी कैसा रहेगा आपका जीवन साथी, शाधी कितमी दूरी पर होगी, जल्दी शाधी के लिए क्या करें तो इसके लिए आप अपना नाम, शहर का नाम, जनम दिन और जनम का समय यानि की आपका जनम सुभ या शाम में हुआ है उसकी सही जानकारी कमिंट बॉक्स में जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी प्लीज अधुरी जानकारी ना दे, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं दे पाऊंगी जोति शास्त्र में आ रही बाधा को दूर करने और मन्चहत जीवन साथी प्राप्ट करने के लिए कई उपाई बताए गए हैं जिन में एक है मंगला गौरी वरत, ऐसा कहा जाता है कि माता पारवती ने शिवजी को अपना पती के रूप में प्राप्ट करने के लिए इस वरत को किया था इस वरत के पुन्ने प्रताप से उनकी शादी शिवजी से हुई थी हैसे में इस वरत का अती विशेश महत्व है अगर आपकी शाधी में बादा आ रही है तो आप इस वरत को जरूर करें आए इस वरत के बारे में विस्तार से जानते हैं पहले कथा और फिर विधी तथा महत्व जानेंगे मंगला गौरी व्रत कथा पौरानिक ग्रंथों के अनुसार प्राचीन समय में धरमपाल नामक एक सेट रहता था जो सर्वगुड संपन था सेट धरमपाल के पास धन धन्य के कोई कमी नहीं थी लेकिन उनकी कोई भी संतान नहीं थी यह बात उन्हें हमेशा कचोटती रहती थी कि अगर उनकी कोई संतान ना हुई तो उनका वारिस कौन होगा कौन इस व्यापार की देख रेक करेगा यह सब सोचकर धरमपाल दमपती हमेशा चिंतित रहते थे इसके बाद गुरु के परामश के अनुसार सेठ धरमपाल ने माता पार्वती के शधा पूर्वक पूजा उपासना की और इस पुन्य प्रताप से एक दिन खुश होकर माता पार्वती प्रकट होकर बोली हेवत्स तुम्हारी भक्ती से अतिप्रसन हूँ मांगो जो वर मांगना चाहते हो उस समय धरमपाल दमपती ने संतान प्राप्ती की कामना की इसके बाद माता पार्वती ने कहा हेवत्स संतान प्राप्ती होगी लेकिन संतान अल्प पायू होगा तुम्हारा कल्यान हो यह खहकर मा अंतध्यान हो गई कालंतर में धरम पाल की पतनी ने एक पुत्र को जनम दिया और उस समय सेट धरम पाल ने जोतिशों को बुला कर पुत्र का नामकर्ण करवाया फिर सेट धरम पाल ने माता पारवती के वचन से जोतिशों को अवगत कराया उस समय जोतिशों ने कहा आप अपने पुत्र की शाधी उस कन्या से करवाएं जो मंगला गौरी वरत करती हो मंगला गौरी वरत के पुण्य प्रताप से आपका पुत्र दिर्ग आयू होगा यह वरत महिलाएं अपने सुहा के दिर्ग आयू और पुत्र पुत्र प्राप्ति के लिए करती हैं कालं दर्स में सेड धरंपाल के पुत्र की शाधी मंगला गौरी वरत करने वाली कन्या से हुई और कन्या के पुण्ण ने प्रताप से धरंपाल का पुत्र मृत्यपाश से मुक्त हो गया और इस वरत का विशेश महत्व है इसे अविवाहित युक्तियां और महिलाएं हर मंगलवार को करती हैं खास कर सावन की हर मंगलवार के दिन मंगला गौरी वरत मनाने का विधान है इस दिन माता पार्वती की पूजा उपासना की जाती है इस वरत को महिलाएं अपनी सुहा की रक्षा और संतान प्राप्ती के लिए करती हैं ऐसा मानिता भी है कि अगर किसी युक्ति की शाधी नहीं हो रही है अथवा शाधी में बाधाएं आ रही है तो उसे मंगला गौरी वरत जरूर करना चाहिए इस वरत के पुण्य प्रताप से युक्ति की शाधी में आ रही सबी बाधाएं दूर हो जाती हैं मंगला गौरी पूजा विधी इस वरत को सावन महीने के चारों मंगलवार को किया जाता है इसके साथ ही जिन लड़कियों की शाधी में बाधा आ रही होती है उन्हें ये वरत जरूर करना चाहिए इसे कम से कम 21 मंगलवार को जरूर करना चाहिए इस दिन सुभा में उठे और गंगा जल युट पानी से नहा कर साफ कपड़े पहने और फिर सूर्यदेव को जल अर्ग दे अब मा पारवती और शिवजी की पूजा करें आप अपने अनुसार पूजा कर सकते हैं दिन भर उपवास रखें और शाम में आर्थी अर्चना कर फालाहार अथवा सिंधा नमक युट भोजन कर सकते हैं ध्यान रहे कि इस दिन लहसुन प्याच और खटी चीजी ना खाएं अगले दिन पूजा पाट कर वरत खोली इस वरत को करने से सिग्र ही शाधी होती है दोस्तों इस तरह की औरने वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डेस्वोट अथवा प्ली लिस्ट पर जाएं और अपनी राश्यन उसार वीडियो ज़रूर देखें तो दोस्तों आपको यह जानकारी केसे लगी लाइक कमेंट और शियर कर हमें जरूर बताएं अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें माता राने की क्रिपा से आपके चहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहें आप सब परिवार सथ एवं सुखी रहें आप सभी के प्यार और स्नहें के लिए मैं आपको हिर्दे से धन्यबाद करती हूँ आप लोग इसी तरह हमारे साथ जोड़े रहें इनी शुपकामनाओं के सा मैं आपसे विदा लेती हूँ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार जैश्री